इस खबर नामे को पेश करदा अलमनान जेल्स शाली बंडा है दरबाद पूरा उसको जल्दी से जल्दी आस्पिडल को लेके गया है फिर भी वो शेक नजीर ने चाकू से हामला के द्वारा मोथ हो गया है उसके बाद एक केस रिश्टर किया है 156 by 2023 in कंचनबाग पोलिशन लिमित अंडर सेक्शन 302, 109, 201 रेटवी 34 and 120 B of IPC तो इस केस में इन्वेस्टिकेशन करने के बाद हमको अभी तक साथ लोगों का इन्वाल्मेंट आया है इसमें में अक्यूज़ बाबा शिंडे एवन और एटू आका शिंडे एबाप और बेटा है इसका तोड़ा पीछे जाके हिस्ट्री देखे गया तो बाबा शिंडे का बच्चे विशाल शिंडे बोलके एक मंदा था दो साल पहले चत्रिनाका पियस में एक मडर केस रिश्टर हुआ है वो मडर केस में विशाल शिंडे को चत्रिनाका से पिकप करके किणाप करके जहिराबाद जाके उधर मडर किय गया गया है उस मडर केस में अभी जो डिसीज्डे शेख नजीर और उसका ग्यांग का इंवाल्मेंट था तो उसी टाइम से इन दोनों को बीच में बाबा शिंडे और नजीर का ग्यांग इन दोनों का बीच में दुश्मनी चल रहा था कि दुश्मनी में कभी-कभी शेख नजीर ने एक बाबा शिंडे के और एक बेटा है कि आकस शिंडे को भी इंस्टा ग्रम में में मेसेज बेंग साथ हम आपका बाई को जैसा मारा आपको भी मानने के लिए मार सकते बोलके ऐसा डरा आता था है सो जब वह ऐसा मेसेज़ आ रहा है और इसको देखे और विशाल बाबा शिंडे को भी लागा कि हम भी इसका रिवेंज लेना है हम 7 लोगों ने नजिर्ग ने मारा है और बाबा सिंडे भी इसका बच्चे के लिए मार दिया इसको भी रिवेंज करने के लिए एक प्लान कर रहा था ये पूरा बैग्रोंड लेके दो मेने पहले आका शिंडे ने बाबा शिंडे का और एक बच्चा बाबा शिंडे का और एक बच्चा आका शिंडे ने दो नाइफ्स दो चाकू अमेजान से फ्लिपकाट से आडर किया ह शेय अबदुल जबर ने एक और एक चाकू लेका आया और प्रेममनेक काईफ महिनुदिन अतर शेक आशमली और चार लोग बाबा शिंडे और आका शिंडे और पांच लोग पुरा साथ लोग मिलके एक कांस्प्रेसी किया गया है एक conspiracy में इसको शेक नजीर को murder करके settle करना है इसका revenge को settle करना है बोलके सोचा है तो ये plan को implement करने के लिए A4 प्रेम मने ने रिक्की करने के लिए आडर दिया गया है बाबा शिंडे ने तो उस दिन जो 12 अंटा 13 का बीच में रात में ये A4 प्रेम मने रिक्की किया गया है नजीर का गर के पास तो उस टाइम नजीर ने बाहर उसका गर का बाहर एक आटो था वो आटो में बैट के फोन चेक कर रहा था उस टाइम में नरेश मने ने देखके इनको information दिया है और बाकी लोग सेद, अब्दुल जबर, कैफ मेनुद्दिन, अत्तर और शेक अशमली इन लोगों ने पूरा entry exits का कैसे बाहर से लोग नहीं आने नहीं दे सकते हैं पूरा check करके इन दोनों का मदद किया है इसमें उस दिन A2, A3, A4 ये तीनों लोग जाके तीन चार चाकू लेके इसको मारा गया है तो ये चाकू का गायल के वज़े से अशेक नजीर ने अंडर ग्रोनी टीटमेंट मौत हो गया उसका और ये A7 ने इसको कैसे इविडेंस को टैंपर कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं उसको भी मदद किया गया है तो उसके बाद हमने लगबग चार टीम फार्म करके विडेहलप आफ साथीज जॉन टास्क पोर्स अंडर इंस्पेक्टर चिट्टिगारू पूरा मिलके आज पूरा साथ लोगों में चे लोगों को गिराफतार किया गया है उसको गिराफतार करके तीन चाकू और पांच मोबाइल्स सीज किया गया है ये पूरा मेटीरियल के साथ और अक्यूजड को कोट में पेशी करके उसको जुडिशल रिमैंट पेज जाय है इस दोरान पर मैं सब मीडिया लोगों को और हमारा 37 जोन का तमाम लोगों को और नवजवानों को सब को एक अप्पिल कर रहे है जो भी चोटा मोटा इश्यूस होता है रहता है सोसाइटी में एक चोटा चोटा इश्यूस में एक चाकू लेके हामला करना नहीं तो गूर के देखा ऐसा चोड़ी चोड़ी चीज में एक दूसरे पर मार पीटना ये पुरा बंद करना है इस पूरा देखा है तो 20 साल 25 साल का बीच में है इन लोगों अभी मटर के से इनमाल होगा तो पूरा जिंदगी बार इसका रौड़ी चीट चले जाएगा और जो भी क्राइम होगा उसको बुला के सस्पेट करने का होता है तो आई रिक्वेस्ट आल पॉब्लिक नाट टू इन्वाल्व इन दिस कांड अव एक्टिविटीस ए नौजवान बच्चे जो है रात में इदर उदर गूमना बिना कारण से ऑख कैस में नाना और उसका क्यरीर उसका लाइफ बरबात ना करें क्योंकि एक बार एक एक केस हो गया एक अभी चाज जन है और इसके पास जो भी लोग खड़ा होता है उसको पता नहीं होता है क्या हो रहे हैं फिर भी उसका नाम आ सकते हैं क्योंकि वह भी अकांप्लिस होता है कभी-कभी टाइम में और एक वार्निंग है इस लास्ट वार्निंग और आल रॉड़ी शीटर्स ट्रबल मांगर्स अभी तक हम लोगों ने अच्छे तरीके से बुला के बात करके आपका कौंसलिंग भी दे सकते हैं और जिसका सुटबुलिटी है डिजर्विंग कैनेट उसका ओपर पीडी आक्ट और तड़ पर करने के लिए भी हम कोशिश करेंगे और राद बर अभी आपरिशन कार्डन वो भी कर रहे हैं हमारे पास बहुत सारे लिस्ट आया है टास्कूर्स को लेकर आके उसको कौंसलिंग करके और कानुन की हिसाब से क्या-क्या कर सकते हैं पूरा करके उसको पब्लिक में एक कांफिदेंस लेने के लिए हरे सब कोशिश करेंगे थैंक्यू अभी हमारा आइटी साइबर सेल भी इसको लिक रहे हमें जाना और क्लिपकार्ट के बेज ओ आउनलाइन में क्योंकि वो इस्तमाल कहीं पर वो इल्लीगली इस्तमाल करने के लिए कोशिश कर रहे हैं वो करेंगे वो वो वेबसाइट से निकालने के लिए हमारा आईटी टीम ने एक लेटर भी लिखा गया है जारेक्ट पॉलिष डिपमेंट का नाम पी जैओ इस जिए की मधर ने स्टेटमेंट गेते रहे था है के अस्लाम नामकारी जो पिराइन का जो एक रुए कंचनबाग में जबूपी करते हैं उनका नाम भी ले रहे है कि वो भी इस प्लैन में सम्चेश के जवान अस्लाम को जूग से बादगां से बूदी हो नगताग बाता हुआ हुआ है